नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट are के और आप देख रहे हैं आर के Trading. तारीख है दोस्तों तेरह दिसंबर दो हज़ार बीस और यहाँ पे AAPKE SAWAAL-MERE JAWAAB का नाइन्टी फोर्थ एपिसोड यानी चौरानवा एपिसोड लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। यानी अब इस एपिसोड के हंड्रेड एपिसोड होने में मात्र छः एपिसोड और रह गए, छः वीक्स और रह गए, छः सप्ताह के बाद ये सौ एपिसोड पूरा हो जाएगा। काफ़ी सक्सेसफुली आप लोगों के सहयोग से चल रहा है। तो कल सैटरडे को, जैसे कि आपको पता है, हर सैटरडे को मेरा AAPKE SAWAAL-MERE JAWAAB का सेक्शन ऑन होता है, जहां पर आप अपने market related, stock related query मुझसे पूछ सकते हैं। जो सवाल भेजने का तरीका, पूछने का तरीका मैंने यहाँ पे दिया है, इस फॉर्मेट के हिसाब से जिन लोगों ने सवाल भेजे हैं उनके सवालों को सेलेक्ट किया है और रात बारह बजे तक में जितने भी सवाल आए हैं उन सारे सवालों को कलेक्ट करके मैं संडे को वीडियो बना के जवाब देता हूँ। सैटरडे को सारे सवाल कलेक्ट करता हूँ, रात बारह बजे तक जितने भी आते हैं बिल्कुल रूल के हिसाब से, जो रूल में नहीं भेजते, जो नियम के हिसाब से नहीं भेजते, उनके सवाल मैं रिजेक्ट कर देता हूँ, उसमें कोई भी कोताही नहीं बरतता मैं। तो जिन लोगों ने रूल के हिसाब से भेजे उन सारे सवालों पे अपना व्यू लेकर आया हूँ। कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं होगी, सिर्फ अपना व्यू बताऊंगा आपके उन सवालों पे। ये नाइन्टी फोर्थ एपिसोड आपके सामने हाजिर है और इसके लिए मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, धन्यवाद देना चाहूँगा आप लोगों का कि आप लोगों ने यहाँ तक इसको लेकर आए हैं। मेरे इस सेक्शन से अगर आप लोगों को फ़ायदा होता है, मेरे इस सीरीज़ से आप लोगों को कुछ फ़ायदा होता है, कुछ हेल्प होता है, तो मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ज़रूर से ज़रूर आपको फीडबैक दीजिए, आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं और देखते हैं कि सबसे पहला सवाल किन का है। विश्वजीत जी गुवाहाटी से लिख रहे हैं कि मैंने ए सी सी और अंबुजा ले रखा है सोलह सौ पचहत्तर और दो सौ छप्पन में, क्या करें सर, रखें या छोड़ दें, क्योंकि सीमेंट का शेयर गिर रहा है या फिर इनके रेट दोबारा ऊपर की तरफ उठेंगे। देखिए ए सी सी के बारे में मैं बता देता हूं विश्वजीत साहब, ए सी सी मंडे के दिन नजर रखिएगा। अगर ये सोलह सौ बीस के ऊपर क्लोज कर गया, अभी की क्लोजिंग शायद सोलह सौ अठारह या तेरह के आसपास में चल रहा है जहां तक मुझे याद है, चार्ट देख ले, बिल्कुल मुझे याद है सोलह सौ तेरह ही इसका चार्ट पे है, है ना। चूंकि मैं निफ्टी के हैवीवेट स्टॉक एनालिसिस करता रहता हूँ, स्टॉक्स देख रहा था, तो प्राइस लगभग याद है। तो सोलह सौ तेरह के आसपास की इसकी क्लोजिंग चल रही है। तो मैं मंडे को एक बता देता हूँ कि अगर ये सोलह सौ बीस के ऊपर क्लोज करता है मंडे के दिन, सोमवार के दिन, तो फिर आप वेट करिएगा, फिर आपको ये सोलह सौ पचास से सत्रह सौ का टारगेट दिखाएगा। लेकिन अगर ये मंडे के दिन सोलह सौ के नीचे निकल जाता है और उसके नीचे ही क्लोज कर देता है तीन सवा तीन बजे तक, तो आपको उस वक्त ये स्टॉक्स काटना पड़ेगा, नहीं तो ये पंद्रह सौ बीस तक भी नीचे आने के चांसेस दिखा रहा है ए सी सी। क्लियर है, इसके बारे में आपको पता चल गया। दूसरा है आपने अंबुजा ले रखा है, अंबुजा सीमेंट। तो अंबुजा सीमेंट का भी सेम सिचुएशन है। अंबुजा हमें कम से कम दो सौ पचास की क्लोजिंग चाहिए अपसाइड में। अगर ये दो सौ पचास के ऊपर क्लोज नहीं कर पाता है दो सौ पचास से पचपन, तो फिर आपको निकलने में ही भलाई है वहां से, ठीक है। आपने हालांकि दोनों ही सीमेंट ने ले लिया, दोनों से आ, मेरा अच्छा अच्छा ये आपका अपना व्यू है, ऐसे एक ही सेक्टर से बहुत सारे स्टॉक्स नहीं उठाने चाहिए, ऐसा मेरा अपना मानना होता है, क्योंकि जब वो सेक्टर गिरेंगे तो आपके वो सारे स्टॉक्स गिर जाएंगे ना, समझ रहे हैं ना। दो सौ छप्पन में आपने लिया और अभी देखिए अभी प्राइस चल रहा है दो सौ छियालीस के आसपास, दस पॉइंट अप लॉस में। तो याद रखिए अगर ये बहुत गड़बड़ है, दो सौ तैंतालीस पैंतालीस फोर्टी थ्री फोर्टी टू के नीचे अगर ये मंडे के दिन आ जाता है तो प्रॉब्लम कर देगा, आपको निकलना पड़ेगा। दो सौ पचास के ऊपर अगर ये टिक जाता है तो फिर आप वेट कर लीजिएगा दो सौ साठ से सत्तर के टारगेट के लिए अंबुजा सीमेंट में। फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें विश्वजीत साहब। अगला सवाल लेता हूँ, परमिंदर कुमार फरीदाबाद से लिख रहे हैं कि आपके share investing tips are really helpful, thank you sir. My question is on U P L bought at four fifty five and Torrent Power at three thirty, please suggest outlook for short term. देखिए यू पी एल पे जो अभी गिरा ना, वो नीचे आया थर्सडे के दिन, एक्सपायरी डे के दिन, फिर फ्राइडे को थोड़ा कवर किया, हालांकि थर्सडे को ही कवर कर गया था थोड़ा सा, लेकिन फिर फ्राइडे को भी आया। उसमें एक न्यूज़ है, विसल ब्लोअर करके किसी ने उस पर केस किया हुआ या कुछ न्यूज़ दिया कि उसने अपना फाइनेंशियल ऑडिट सही से नहीं किया वगैरह वगैरह सब दिखा। याद रखिए यू पी एल एक अच्छा स्टॉक है मेरे नज़र में, मेरा अपना व्यू है उसमें, वन ईयर का व्यू है, जैसे कि मैंने दिवाली वाले पिक्स में भी दिया था और स्टॉक्स ने वहाँ से परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा किया। आपने अगर यू पी एल का चार्ट मैं आपको दिखाऊं सर, तो यू पी एल आप देखेंगे कि जब मैं दिवाली के टाइम दिया था दिवाली वाले पिक्स में यहाँ से, तो देखिए चार सौ से लेके ये स्टॉक चार सौ संतानवे फाइव हंड्रेड तक चला आया। अब दो दिनों से कंटिन्यू किया, तो मेरे ख्याल से मेरा व्यू अभी भी चेंज नहीं हुआ है, मेरा व्यू बिल्कुल चेंज, क्योंकि मेरा व्यू तो लंबा है ना, मेरा व्यू तो लंबा है और इसके टेक्निकल वगैरह सब सही है, कहीं कुछ मुझे इसमें हाँ न्यूज़ है, न्यूज़ जब आ जाती है ना किसी स्टॉक्स में या किसी इंडेक्स में या पूरा मार्केट में, तो फिर वहाँ पे टेक्निकल काम नहीं करता। तो अब हमें ये मंडे को इस पर नज़र रखना होगा क्या इस न्यूज़ के वजह से कहीं ये फोर फोर्टी को तो ब्रेक, फोर ट्वेंटी को तो ब्रेक नहीं करता। अगर ये फोर ट्वेंटी को ब्रेक करेगा तो मैं भी एग्जिट करूँगा और वहाँ से फिर एग्जिट का ही सलाह होगा, क्योंकि four twenty is a important support, अगर वो ब्रेक हो जाएगा तो फिर तो बड़ी गिरावट भी मिल सकती है। लेकिन अगर ये फोर फोर्टी, फोर फोर्टी फाइव के ऊपर ही ट्रेड करता रहता है और उसके ऊपर ही क्लोज करता है, then ये अभी भी पोटेंशियल इसमें बहुत सारा बचा हुआ है यू पी एल में। दूसरा है टोरेंट पावर, आपने तीन सौ तीस पे लिया है, तो हम लोग टोरेंट पावर को देखेंगे सर कि क्या हिसाब चल रहा है। टोरेंट पावर तो मैंने दिया भी हुआ था और अच्छा खासा बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त लेवल के पास है टोरेंट पावर, तीन सौ तीस पे लिया, तीन सौ तेईस के आसपास की चल रही है। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए इस कंडीशन में, तीन सौ पंद्रह रुपए का होल्ड करिए। अगर ऊपर वापस तीन सौ तीस ब्रेक करता है तो तीन सौ चालीस से तीन सौ पचास तक का टारगेट आपको टोरेंट पावर दिखाएगा sir. Please suggest outlook for short term, ये मैंने आपको बता दिया। Thanks again for really good answer, thank you sir, welcome, और फीडबैक जरूर दीजिए। अगला सवाल बढ़ता हूँ और अगला सवाल है अभिषेक बनर्जी साहब कोलकाता वेस्ट बंगाल से लिख रहे हैं। अभिषेक बनर्जी ने कोलकाता वेस्ट बंगाल से लिखा है कि H D F C life share में क्या सी एम पी पे इन्वेस्टमेंट करना सही होगा? P E is showing very high, P E बहुत हाई हो गया है, please share your views for short term investment two to three month, दो से तीन मंथ जो है आ, का व्यू रखा है। सर आप टी वी देखना बंद करिए, What is small case, how to buy और sell in small case. Small case क्या है, मैं स्मॉल केस का बारे में बता देता हूँ, ऐसे मैंने वीडियो बहुत सारे बताए हुए हैं। स्मॉल केस क्या होता है, एक बास्केट होता है। पहले मैं आपके दूसरे सवाल का जवाब देता हूँ, फिर पहले नंबर पे आऊँगा। स्मॉल केस क्या है, मैंने स्मॉल केस पर बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं अपने आरके trading चैनल पे। वो पूरे एक पोर्ट बहुत सारे स्टॉक्स का एक बास्केट होता है सर। जैसे कि आपको कुछ स्टॉक्स पसंद है, मान लेता हूँ जैसे रिलायंस पसंद है, रख लिया उस बास्केट में, और एच डी एफ सी पसंद है, रख लिया उस एक बास्केट बना लिया, उस बास्केट का नाम ए बी सी डी या आप अपना ही नाम रख दिया, अभिषेक करके बास्केट का नाम रख दिया, उसमें डाल दिया उस टोकरी में Reliance, H D F C, I T C, Axis bank, L N T सब डाल दिया। अब आपको एक एक करके वो सब स्टॉक खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको वो सारे बास्केट ही खरीदना पड़ेगा एक बार में। और वो बास्केट का मिनिमम वैल्यू पाँच हज़ार से स्टार्ट होगा, यानी पाँच हज़ार के अंदर वो जितने छोटे छोटे टुकड़े आपको मिलेंगे वो मिल जाएंगे। उसको कहते हैं स्मॉल कैश, है ना। एक छोटा सा स्मॉल केस बना दिया जाता है, पूरा केस बहुत सारे स्टॉक्स का। आप अपना सेलेक्टेड स्टॉक कर सकते हैं, ज़ेरोधा देता है, फायर्स देता है वगैरह, बहुत सारे स्टॉक देता है स्मॉल केस। जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँ अगर फायर्स पर, देखिए मैं फायर्स यूज़ करता हूँ, मैं आपको फायर्स के बारे में दिखाता हूँ। फायर्स यहाँ प्रोडक्ट है, यहाँ पे थेमेटिक इन्वेस्टमेंट है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया टैब पे खुलेगा ये। अब इसको नए टैब पे खुलेंगे तो लिखा होगा इस तरह से। तो यहाँ पे पहले से भी बना हुआ है और आप बना भी सकते हैं। जैसे कि यहाँ डिस्कवर पे जाएंगे तो डिस्कवर पे जाने के बाद ये पहले से कुछ रिकमेंडेड दे रहा है ना, कंज्यूमेरिज्म है ना, मार्केट लीडर्स, इस तरह से इसने पहले से बना रखा है। और भी है, एरो पे क्लिक करेंगे तो और भी मिलेगा आपको। और फायर्स के थीम से भी अगर कलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ से भी आप क्रिएट ऑन है ना, अपना भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे दिया होगा अपना बनाने का एक जगह पे, देखिए इतने सारे, ये क्या है, इस स्मॉल केस बना रखा है। आप पहले से आप इसमें पैसा लगा सकते हैं। जैसे कि मैं मान लेता हूँ मार्केट लीडर्स, मुझे मार्केट लीडर्स पे पैसा लगाना है सपोज, है ना, या कंज्यूमर पे लगाना है, या ऑल वेदर ई टी एफ पे लगाना है, I T measures पे लगाना है। इस तरह से आप करके पूरा बास्केट खरीद सकते हैं एक बार में। अगर आपको अपना बनाना है तो आप अपना यहाँ बना लीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अपना स्टॉक डालते गए और वो बास्केट पूरा खरीद लिया। जैसे मान लेता हूँ मैं I T major पे क्लिक करूंगा तो इसमें अब हमको ये खरीदना एक एक करके जिस इसके अंदर जितने स्टॉक है ना, हमें वो नहीं खरीदना है, हमें ये पूरा बास्केट खरीदना है। उस बास्केट में एक बार में कितना वैल्यू लगेगा, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, वो लिखा हुआ है। कहाँ लिखा हुआ, वापस बैक करिए तो आपको पता चलेगा कि ये बोल रहा है कि भाई कम से कम ना पैंतीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये लगेगा एक बार में खरीदने पे। उसके बाद हर मंथ जो है आप पाँच हज़ार के हिसाब से इसमें एस I P start कर सकते हैं। या अगर ऑल वेदर ई टी एफ लेते हैं तो आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट सैंतीस सौ अड़तीस रुपया लगेगा, यानी तीन हज़ार सात सौ अड़तीस में ये पूरा बास्केट मिल जाएगा। इसके अंदर देखिए बहुत सारे आपको स्टॉक्स मिल जाएंगे, तो आपको ये सारे स्टॉक्स नहीं खरीदना है। जैसे स्टॉक एंड वेट पे गए, यहाँ पे आपको स्टॉक्स का नाम, ये मुझे I D दे के लॉगिन बोल बोल रहा है करने, तो फिर मुझे ये दिखाएगा। मैं ऐसे करके दिखाता हूँ। देखिए तो मैंने अपना आईडी डाला, मेरा नाम यहाँ पे आ गया रवि, है ना, मेरा नाम रवि वहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे देखिए कि क्या लिख रहा है, ये जो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट वाला है कि इसके अंदर के स्टॉक देखना था हमें ना, तो हम लोग वो स्टॉक्स देख लेंगे कि कौन सा स्टॉक्स इसके अंदर इसने डाला गया है, कौन सा नहीं डाला गया। ये सारे चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे वापस से डिस्कवर पे गया, अब आईडी डाला ना, अब वो मुझे दिखा देगा बहुत अच्छे से। ये बहुत सारे वीडियो मैंने इसमें पहले से बना रखे। फायर्स थीम पे गया और ऑल वेदर ई टी एफ पे गया। अब इसके मैं स्टॉक एंड वेट पे गया तो देखिए यहाँ मुझे दिखाएगा निप्पॉन इंडिया ई टी एफ को डाल दिया है, एन हंड्रेड को डाल दिया है, कोटक महिंद्रा जो ए एम सी है उसको डाल दिया है, S B I E T F को डाल दिया है। ये सब को एक दो तीन और चार ई टी एफ मिला के एक बना दिया गया है ना। और एक बनाने के बाद जो है उसको पूरा खरीदना है आपको, जिसका मिनिमम इन्वेस्टमेंट तीन हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये लगेगा। आप फिर हर मन चाहे तो कर सकते हैं। इसमें लिखता भी है रिस्क जो है वेरी लो है, बहुत कम रिस्क है। ई टी एफ है ना, तो कम रिस्क वाला ई टी एफ है इसमें, तो इसमें आपको इसी को कहते हैं स्मॉल कैश, इसको कहते हैं स्मॉल कैश। बहुत सारे स्टॉक्स को एक बास्केट में डालकर उस पूरे बास्केट को खरीद लेना, उसको कहते हैं स्मॉल कैश। ठीक है सर, तो उम्मीद करता हूँ आपको पहले सवाल दूसरे सवाल का जवाब तो अच्छे से मिल गया होगा, समझ भी गए, फीडबैक भी जरूर दीजिएगा अगर टाइम रहे आपको तब। दूसरा, टी वी देखना आप बंद कर दीजिए। H D F C life share में क्या सी एम पी पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? P E showing very high, ये जो पी ई वाली बात करें मैं इसी पे आपको कह रहा हूँ, टी वी देखना बंद कर दिए। आप टी वी अगर देखेंगे ना तो ऐसे ही पी ई आपको हाई दिखेगा और पी ई वेरी लो दिखेगा, और होता कुछ भी नहीं है। किसी किताब में अभिषेक साहब, किसी बुक में, किसी बुक में, किसी किताब में आप अगर सर्च कर लेंगे तो पी ई का एग्जैक्ट फॉर्मूला, पी ई का एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं लिखा हुआ है कि कितना पी ई सही होता है या किस ये पी ई बिल्कुल करेक्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ लोगों ने बना रखा है, बड़े बड़े लोगों ने, कि इतना इसका पी ई जाएगा तो हाई हो जाएगा, पी ई जाएगा लो। अरे हाई वाला पी ई जिसका रहता है, मैं आपको दिखाता हूँ टी सी एस का पी ई या एच डी एफ सी या बजाज फाइनेंस का पी ई दिखाता हूँ। ये देखिए सर, बजाज फाइनेंस है स्टॉक्स, ठीक है। इसका यहाँ पे देखिए पी ई कितना चल रहा है, चौंसठ का पी ई चल रहा है। लेकिन आप ये मुझे बताइए, ये चौंसठ का पी ई तो बहुत हाई हो गया, फिर भी बढ़ तो यही स्टॉक रहा है डेली दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट, तीन हजार से पांच हजार आ गया। समस्या यहाँ पे यही है। अब क्या इसको गिर जाना चाहिए? ऐसा कहीं डिफिनेशन नहीं लिखा है सर कि इतना पी हो जाएगा तो गिर जाएगा, इतना पी हो जाएगा हाई हो जाएगा। जो हाई पी वही ऊपर भाग रहा है, जो लो पी है वो भाग ही नहीं रहा है। कहने का मतलब कोई डिफिनेशन नहीं है कि लो वाला खराब है हाई वाला अच्छा है, या हाई वाला खराब है लो वाला अच्छा है, ऐसा कोई भी डिफिनेशन नहीं। पी के चक्कर में पड़िएगा एकदम वो पिलाता ही रहेगा। इसलिए आपको उससे प्राइस को देखना है और उसका फ्यूचर देखना है। H D F C life insurance company है, आपको पता है H D F C life एक प्राइवेट सेक्टर की इंश्योरेंस प्रोवाइडर कंपनी, ये आपको बेहतर पता है, हमसे बेहतर पता ही होगा।
लेकिन मैं सिर्फ चार्ट देखता हूँ H D F C life के और मैं उसी पे बता सकता हूँ कि बिल्कुल एकदम छह सौ चालीस छह सौ का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करिए, आगे आप लेके जा सकते हैं। अगर लंबा समय रखा, अब ये रखेंगे कि नहीं मुझे दस दिन में आ जाए, पंद्रह दिन में आ जाए, एक महीने में आ जाए, सर एक महीने में अभी मार्केट इतना ऊपर गया ना, हो सकता है मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, मार्केट बहुत ऊपर गया आपको पता है, हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग आ जाए और वहां से ये उसके साथ साथ ये भी गिरे, आपको लगेगा जब लेता हूँ तभी गिर जाता है। नहीं, आपको लंबा व्यू रखना है सर। इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है और इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, टाइम ऐसे सब में लगता है, लेकिन इसमें और भी टाइम लगेगा इंश्योरेंस सेक्टर में। ये स्टॉक तब जब फाइव ट्वेंटी के आसपास था, मैंने तब रिकमेंड किया था और वहां से सिक्स सेवेंटी आ गया ऑलरेडी। अभी भी बहुत पोटेंशियल है इसमें, लेकिन आपको थोड़ा व्यू लंबा रखना होगा। सिक्स ट्वेंटी का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हैं अगर आपको लेने का इरादा है तो। ये मेरा अपना राय है, बाकी आप अपना डिसीजन खुद लें। मैं कोई पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ, मैं सिर्फ चार्ट दिखा के आपको बता रहा हूँ और थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक्चुअली पी सबके चक्कर में पड़िएगा ना तो आप हमेशा खोजते रहेंगे, वो मिलेगा ही नहीं, वो पी है ना, वो सही पी आपको मिलेगा ना, कहीं डिफिनेशन लिखा हुआ नहीं है ना इसका। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ गई होगी और टीवी वाला बात तो ध्यान रखिएगा जरूर। केशव राव साहब राजा मुंद्री आंध्र प्रदेश से लिख रहे हैं, U P L stock buy at four forty, बहुत बढ़िया sir, for delivery, what are the target sir? एकदम वन ईयर का मेरा अपना व्यू है, दिवाली वाले पिक्स में मैंने दिया था, दिवाली इन्वेस्टमेंट स्टॉक्स में आप जाके चेक करिए, मेरे चैनल पर दिया हुआ है, मज़ा आएगा उसमें। बहुत सारे स्टॉक्स ने टारगेट डन कर दिया, मैक्सिमम ने टारगेट डन कर दिया, ये भी वहां से सौ पॉइंट ऊपर चला गया जहां से मैंने दिया। अभी स्टॉक्स में न्यूज़ आया हुआ है जिसकी वजह से ये थोड़ा सा गिर गया शायद, इसलिए बहुत सारे सवाल यू पी एल को लेके आए हुए हैं। कोई टेंशन नहीं, फोर ट्वेंटी के नीचे अगर ये रहेगा तभी प्रॉब्लम करेगा, नहीं तो जब तक फोर फोर्टी के ऊपर खड़ा रहेगा कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होना है। पाँच सौ, पाँच सौ बीस, पाँच सौ चालीस तक के भी टारगेट दिखा सकता है। कृष्ण कुमार यादव जी वाराणसी यू पी से लिख रहे हैं, हाँ बिल्कुल, हेलो सर मैं आपका टू आप हेलो सर आप two hundred D E M A strategy पर एक बार वन वीक तक ट्रेड करके दिखाइए, क्योंकि more than three stocks scanning में आए तो सारे में ट्रेड करना है या उसमें से भी स्टॉक सेलेक्ट करना। बहुत बढ़िया, ये ऐसा देखिए सर, एक्चुअली प्रॉब्लम आपके साथ क्या हो रहा है, जैसे तीन स्टॉक्स आपके साथ आए, मैं कोशिश करूंगा ट्रेड करने की इसके ऊपर, क्योंकि जब लाइव मार्केट में काम कर रहा था तो मेरे साथ बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं, है ना, तो मैं उन लोगों के सवालों का आंसर कर रहा होता हूँ लाइव मार्केट में, उन लोगों के स्टॉक्स को देख रहा होता हूँ, तो ये सारी चीज़ें नहीं कर पाता उस वक्त। हाँ, मैंने पहले जितने भी स्ट्रैटेजी डाले हैं, जैसे two hundred E M A वाले, ये power of hundred D M A वाला, चाहे आपका O R B P R B, चाहे गैप अप गैप डाउन, चाहे H D F C bank seven point, इस सारे पे मैंने आप लोगों को Live Trade करके दिखाया, स्विंग लो स्विंग हाई सारे पे Live Trade करके दिखाया और कंटिन्यू करके दिखाया, कंटिन्यू प्रॉफिट करके दिखाया। इस पे भी कोशिश करूंगा, लेकिन समस्या क्या हो रहा है कि जैसे तीन स्टॉक्स आपको आया ना, तो आप ये सोच रहे हैं कि मुझे बस वो तीन में से एक ही स्टॉक पता चल जाए जिसमें मैं पैसा बना लूं। सर ऐसा तो नहीं होता है ना, तीन चीज है आपके सामने रखे हुए और आपके पास एक अमाउंट है, आपको ऐसा करना है कि उस तीनों स्टॉक्स पे आपको काम करना है, सेम अमाउंट से। प्राइस तीनों स्टॉक का अलग अलग होगा, लेकिन आपको अमाउंट सेम रखना है तीनों स्टॉक के लिए, और तीनों पे सेम अमाउंट से जितने जितने क्वांटिटी आएंगे आपको उतना लेना होगा, क्योंकि जब वो तीनों स्टॉक आ रहा है तो तीनों तो क्राइटेरिया पे फिट है, है ना। अब आप ये डिसाइड वहां पे नहीं कर पा रहे कौन सा लेना है, तो आप तीनों लीजिए ना, सेम क्वांटिटी सेम अमाउंट से। क्वांटिटी अलग अलग हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि प्राइस अलग अलग होगा सब स्टॉक्स का, लेकिन अमाउंट आपको सेम इन्वेस्ट करना है, ठीक है। तो सेम अमाउंट में जितने जितने आते हैं उतने उतने लीजिए और उसका वेट करिए टारगेट और स्टॉप लॉस के साथ। इस चक्कर में मत पड़िए कि मुझे सिर्फ एक ही बता दीजिए उसमें से और उसी में मैं पैसा बना लूँ, ऐसा तो नहीं होता है किशन साहब। ऐसा बहुत ही मुश्किल होगा कि आप एक ही को वो ढूंढें और बाकी को छोड़ दें। तब सर ये पाँच हज़ार स्टॉक है इस स्टॉक मार्केट में, फिर तो एक ही स्टॉक जन्म लेता है ना, फिर तो उसी पे सारे लोग काम कर रहे होते, फिर तो बाकी स्टॉक को कोई लेता ही नहीं। समझ रहे हैं ना बात। तो आपको ये चीज़ें नहीं करना। आप उस वक्त देखिए तीन अगर आते हैं तो तीन थोड़े थोड़े लीजिए सेम प्राइस से। क्वांटिटी में अगेन रिपीट कर रहा हूँ, क्वांटिटी अलग अलग हो सकता है, लेकिन अमाउंट आपको सेम इन्वेस्ट करना है। मान लेता हूँ पाँच हज़ार है आपके पास, तीन स्टॉक आ गए, तो पंद्रह तिया पैंतालीस या सोलह तिया अड़तालीस, है ना, तो सोलह सौ सोलह सौ सोलह सौ रुपये का तीनों में लगेगा। किसी में बीस क्वांटिटी आएगा, किसी में दस क्वांटिटी आएगा, किसी में दो ही क्वांटिटी आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, वेट करेंगे उसका। समझ में आ गया सर? और मैं कोशिश करूंगा ट्रेड करने की। विकास कुमार साहब दिल्ली से लिख रहे हैं कि M R S Bectors food I P O में अप्लाई करें या नहीं। सर अभी तक मैंने M R S Bector food I P O को पूरा सर्च किया नहीं है, पूरा उसका ऑपरेशन किया नहीं, जैसा कि मैंने इसका किया था। आज करूंगा M R S Bector food का I P O का, कोशिश करूंगा आज करने का, और रात में वीडियो मिलेगा जब संडे को डाउट क्लियर सेशन होता है मेरा अपने स्टूडेंट लोगों के साथ, तो उस डाउट क्लियर सेशन में मैं एम आर एस बेक्टर्स का ऑपरेशन करूंगा, उसमें देखेंगे क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, फिर वो वीडियो मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब पे डाल दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है सर। तो वेट कर लीजिएगा। अनुपम नासिक साहब लिख रहे हैं, सॉरी नासिक शहर का नाम है, कोमा नहीं लगाएंगे सर तो ऐसे ही होगा, एक साथ पढ़ा जाएगा, नाम के बाद कोमा लगते हैं, है ना। अनुपम जी नासिक से लिख रहे हैं V S T Tiller at the rate of nineteen thirty, यानी एक हज़ार नौ सौ तीस पे इन्होंने वी एस टी टीलर को लिया है और एल टी I को तैंतीस सौ तीस पे लिया है, फोनिक्स मिल्स को सात सौ पैंसठ पे लिया है। होल्ड करना या एग्जिट। एल टी I में तो सर बहुत अच्छा प्रॉफिट बना है, सैंतीस सौ तक चले गए थे वो एक बार स्टॉक्स ने, और फिर वहाँ से आके थोड़ा सा नीचे आया L T I. Check check करेंगे वी एस टी टीलर और एल टी I, अगर इसके पास वी एस टी टीलर हो तभी तो नहीं है, मैं चेक कर लेता हूँ वी एस टी टीलर। चलिए मैं यहाँ पे पहले लगाऊंगा V S T tiller. Feedback जरूर दीजिए दोस्तों। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप कॉल प्राप्त कर सकते हैं लाइव मार्केट में। वी एस टी टीलर आपने लिया है सर तैंतीस सौ के आसपास के, उन्नीस सौ तीस पे लिया। देखिए जबरदस्त, आपने एक हज़ार नौ सौ तेईस पर वी एस टी टीलर लिया है या इंडस्ट्रीज, ये भी सवाल है। वी एस टी टीलर्स लिया, अभी गलत देख रहा था ना मैं मैं अभी आ रहा है उसका चार्ट।
ये है वी एच टी टीलर का चार्ट। बिल्कुल सर थोड़ा वेट कर लीजिए वी एच टी टीलर पे, आपको एक हज़ार आठ सौ तीस का स्टॉप लॉस लगाइए, एक हज़ार आठ सौ तीस का स्टॉप लॉस। अगर उसके नीचे निकलेगा तभी ये प्रॉब्लम करेगा, अदरवाइज ये भी बिल्कुल सही जगह पे खड़ा है, कोई उतना घबराने डरने वाली बात फिलहाल तो मुझे नज़र नहीं आ रही है वी एच टी टीलर में। दूसरा स्टॉक जो आपने लिया है सर, वो इस स्टॉक्स का नाम है एल टी I तैंतीस सौ तीस पे, फोनिक्स मिल सात सौ पैंसठ पे। तो एल टी I और फोनिक्स मिल इसको भी चेक कर लेते हैं। एल टी I यानी कि L N T Infotech, L N T Infotech बिल्कुल आपने तैंतीस सौ तीस पे लिया, ये एक बार सैंतीस सौ तक गया था यहाँ ना, पैंतीस सौ, तो तैंतीस सौ से लगता है अभी इधर ही आपने खरीदा है इसको। स्टॉप लॉस बत्तीस सौ का लगाइए, होल्ड करिए स्टॉप लॉस बत्तीस सौ का। अगर ये तैंतीस सौ पचास को एक बार ब्रेक करता है तो चौंतीस सौ से चौंतीस सौ पचास तक का भी टारगेट आपको दिखा देगा सर एल टी I. तीसरा स्टॉक है आपके पास फोनिक्स मिल का, तो चलिए फोनिक्स को देख लेते हैं। ये सब स्टॉक्स में जब आता है ना बहुत फास्ट आता है मूवमेंट। फोनिक्स में गलत तो नहीं लिख रहा, फोनिक्स मिल का सात सौ बीस के पास स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड करिए। अगर ये सात सौ अस्सी को काटता तो आठ सौ से लेकर आठ सौ बीस तक का टारगेट फोनिक्स मिल आपको दिखा देगा सर। तो उम्मीद करता हूँ आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। बढ़ता हूँ, अगला सवाल है अनुपम जी, फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगला सवाल लेता हूँ और अगला सवाल है विकास जी का फरीदाबाद से, बायोकॉन, एयरटेल एंड पेट्रोनेट लेना चाहता हूँ सी एम पी पर, आपका व्यू क्या है सर? एयरटेल तो वन ईयर का व्यू है, ऑलरेडी मैंने दिवाली वाले पिक्स में दे दिया, तो उसके लिए तो मैं हमेशा ही तैयार बैठा रहता हूँ अपने हिसाब से कि मेरा वन ईयर का व्यू उतना कोई मुझे हेडेक है नहीं, आराम से बैठा हूँ और वो अच्छा मूवमेंट कर भी रहा है एयरटेल। बायोकॉन आपको एक चार सौ चालीस का इंपॉर्टेंट जोन है, चार सौ चालीस से चार सौ पचास के उसके ऊपर जाएगा तभी एक बायोकॉन में अच्छा मूवमेंट आएगा, जो कि मैं निफ्टी फार्मा और I T में बताता रहता हूँ। फिर भी हम लोग चार्ट पे चल के फिर से एक बार चेक कर लेंगे, अपडेट हो जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। बायोकॉन की बात है, बिल्कुल वही है। तो अगर इसके ऊपर ही ट्रेड करता रहता है तो एक इस चार सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाइए, चार सौ चालीस के ऊपर ऐसे भी मैंने बोला हुआ है चार सौ चालीस के ऊपर ही लेके इसको जाना चाहिए, चार सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हैं। और पेट्रोनेट है एक स्टॉक आपके पास लेना चाहते हैं, पेट्रोनेट पेट्रोनेट अभी हम नहीं ले सकते, पेट्रोनेट में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, मुझे देखना पड़ेगा। पेट्रोनेट अगर दो सौ सत्तर दो सौ पचहत्तर के ऊपर निकलेगा तभी बाइंग आएगी। और तीसरा स्टॉक है आपके पास बायोकॉन, पेट्रोनेट, भारती एयरटेल। भारती एयरटेल इस पे तो वन ईयर का व्यू है सर, इसलिए कोई हेडेक ही नहीं है मुझे। और स्टॉक्स ने देखिए कहाँ से कहाँ का रनिंग दिया है, ज़बरदस्त रनिंग दिया है। फाइव ट्वेंटी के ऊपर अगर वो ब्रेक करता है ना तो फाइव फोर्टी से फाइव सिक्सटी तक का भी टारगेट दे सकता है भारती एयरटेल।
अगला सवाल लेता हूं सर, और अगला सवाल बहुत बड़ा है। रमन कुमार दास साहब हदसपू हदस क्या हद हदपसर पुणे हद हदपसर, उम्मीद करता हूं मैं सही पढ़ रहा हूं, हदपसर हड़पसर पुणे महाराष्ट्र से लिख रहे हैं। इन्होंने क्या लिखा है कि sir as per your advice I have sold following stock. D L F बार बिरासी सौ शेयर खरीदा था इन्होंने एक सौ इक्यासी रुपये अड़तीस पैसे पे और बेचा दो सौ बीस रुपये पे, बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया इन्होंने। टोरेंट पावर पैंतालीस सौ शेयर को इन्होंने तीन सौ आठ पे खरीदा था और बेचा है तीन सौ तीस पे, यानी बाईस सौ पॉइंट अपने यहाँ पे लिए। मैंने इसी के आसपास थ्री हंड्रेड के आसपास टू एट्टी के आसपास टोरेंट पावर को रिकमेंड किया था, ज़बरदस्त मूवमेंट किया, टू एट्टी या थ्री हंड्रेड है ना, ज़बरदस्त वहाँ से मूवमेंट किया, तो आपने अच्छा प्रॉफिट बनाया, मुबारक हो। अब इनका सवाल है, आई है भारती एयरटेल, यानी इनके पास तीन हज़ार चौबीस शेयर भारती एयरटेल का चार सौ बत्तीस पे। सर तो भारती एयरटेल पे हैं तो सर ऑलरेडी आपने चार सौ बत्तीस पे लिया, बिल्कुल उसी पे रिकमेंड किया था, और ये पाँच सौ बीस आ गया लगभग लगभग, तो यहाँ पे तो आप पुरजोर मुनाफा काट रहे हैं, मुबारक हो, बहुत अच्छा, वेट कर लीजिए सर। के ई सी का अड़तालीस सौ शेयर लिया हुआ है तीन सौ उनचालीस बिरासी पे, तो हम लोग के ई सी का चार्ट देखेंगे सर। सर कितना पे लिया है ये देखें, पैंतीस सौ अड़तालीस तीन सौ उनचालीस बिरासी पे लिया। सर वेट कर लीजिए, तीन सौ उनचालीस बिरासी पे लिया है तो अच्छा खासा इसमें भी आपको प्रॉफिट बन रहा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कम से कम तीस पॉइंट तो बन ही रहे हैं, तो तीस पॉइंट यहाँ बन रहा है कि स्टॉप लॉस तीन सौ साठ का लगाइए, थ्री सिक्सटी का एक स्टॉप लॉस लगाइए के ई सी में, अगर थ्री सिक्सटी के नीचे निकलेगा तो प्रॉफिट बुक हो जाएगा आपका, है ना। इंजीनियर्स इंडिया, इस स्टॉक्स पे थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ये मुझे पसंद ऐसे भी नहीं है सर, ये स्टॉक्स तो मुझे पसंद है, मैं रिकमेंड भी नहीं करता इंजीनियर्स इंडिया को, आपने कैसे लिया पता नहीं, ठीक है। इकहत्तर रुपये सत्तर पैसे पे लिया, पचहत्तर चला, मेरे ख्याल से आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए इस स्टॉक में, एक बार प्रॉफिट बुकिंग जरूर करना चाहिए। इंडी इंड होटल, मैंने ई I H hotel दिया हुआ है ऑलरेडी, ये इंडिया होटल है, इंडियन होटल है, आपने लिया हुआ है सर आठ सौ पचपन शेयर एक सौ पच्चीस पे, एक सौ अट्ठाईस चल रहा है, एक सौ तीस के ऊपर अगर ये क्लोज करता रहेगा ना सर तब तो ठीक है, एक सौ चालीस तक चला जाएगा, लेकिन अगर ये गलती से भी एक सौ पच्चीस को नीचे काटेगा तो फिर एक सौ बीस तक भी आ सकता है, तो वो नज़र रखिएगा एक सौ बीस के पास। शिल्पा मेडिकल, शिल्पा मेडिकल केयर है ना कोई, शिल्पा इसके पास नहीं है, मैं यहाँ चार्ट पे देख लेता हूँ शिल्पा, चलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये है आपने लिया हुआ है कितने प्राइस पे सर ये चेक करना पड़ेगा। शिल्पा मेडिकल को आपने तीन हज़ार नौ सौ बीस शेयर लिया है चार सौ पंचानवे रुपये अड़तीस पैसे पे, चार सौ पंचानवे रुपये अड़तीस पैसे पे। देखिए मैं इतना मेहनत करता हूँ, आप लोग फिर भी फीडबैक और लाइक नहीं करते। इसमें आप थोड़ा सा बीस पॉइंट लॉस में एक स्टॉप लॉस लगाइए चार सौ पचास रुपये का, अगर उसके नीचे निकलेगा तो फिर आप निकल जाइएगा, लेकिन अगर ये चार सौ नब्बे को ऊपर ब्रेक करता है तो पाँच सौ बीस तक का टारगेट आराम से आपको शिल्पा मेडिकेयर दे सकता है। तो आप भी अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक जरूर दीजिए, थोड़ा सा लाइक बनता है जब वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं तो लाइक और फीडबैक कर ही दे। बढ़ूंगा अगला सवाल, इनके बाद जो अगला सवाल है वो है ओ पी वर्मा साहब मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से लिख रहे हैं, after learning chart study from your videos I Buy Abbott India Limited one five seven double zero, यानी पंद्रह हज़ार सात सौ पे इन्होंने एबॉट इंडिया को लिया है। बहुत बढ़िया sir. Please tell the target level. Target sir उसके तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट में बैठे हुए। Can I hold for the target अठारह हज़ार in the next two month? I have booked good profit in Bajaj Finserv, Wockhardt Pharma, M N M, Tata Motors on your suggestion. Thank you sir. ये सब पे प्रॉफिट बुकिंग बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छा। वोकट फार्मा ने तो तीन सौ से पाँच सौ पचास तक का टारगेट इतना फोड़ के चला वो। बजाज फिनसर्व, ये सारे स्टॉक, एम एन एम, सब स्टॉक्स ने ताबड़तोड़ प्रदर्शन किया, तो आपने अच्छा प्रॉफिट बनाया, मुबारक हो। पंद्रह हज़ार सात सौ पे आपने एबॉट लिया, वो सोलह हज़ार समथिंग का प्राइस चल रहा है एबॉट इंडिया, जहां तक मुझे याद है, है ना, सोलह हज़ार सतासी, आपने पंद्रह हज़ार सात सौ पे लिया, चार सौ पॉइंट तो आपने यहाँ पे ले लिए ऑलरेडी। अब ये वेट करिए, सोलह हज़ार चार सौ अगर ब्रेक करेगा तब सोलह हज़ार आठ सौ से लेकर सत्रह हज़ार का टारगेट आपको दिखाएगा एबॉट इंडिया वर्मा साहब। ठीक है सर। चलिए अगला सवाल लेता हूँ। प्रीतम लाल थापा साहब रेड़ा कोल संबलपुर से लिख रहे हैं, I have buy Wockhardt Pharma five twenty, मेरा टारगेट है पाँच सौ अस्सी और छह सौ, कब तक आ सकता है? ओके, मैंने लिया है पाँच सौ शेयर, ठीक है, एस एल क्या होना चाहिए, होल्ड करना सही है कि नहीं है, please guide your reply. I T C लिया है दो सौ शेयर दो सौ सात पे, मेरा टारगेट है दो सौ तीस। वाह, चलिए तो सबसे पहले इनका है कौन सा शेयर है, इनका शेयर हो गया वोकट फार्मा। सर वोकट फार्मा अगर आप मेरे निफ्टी I T और फार्मा स्टॉक एनालिसिस को फॉलो करते हैं तो मैं वहां पे वोकट फार्मा के बारे में बार बार बताता रहता हूं, है ना। वोकट फार्मा यही है ना, हाँ बिल्कुल। आपने पाँच सौ बीस पे लिया है जहां तक मैं देख पा रहा हूँ। <coughs> ओके, पाँच सौ बीस पे लिया बिल्कुल। तो वोकट फार्मा का चार्ट आपने पाँच सौ बीस पे ले लिया, स्टॉक की प्राइस चल रही है पाँच सौ अठारह, सेम प्राइस। पाँच सौ अगर ये ब्रेक करेगा ना सर तो एक बार गैप को फिल करने आ सकता है, अगर गैप को फिल करने आएगा तो चार सौ पचासी तक नीचे आ सकता है। याद रखिए पाँच सौ के नीचे आएगा तो एक बार आपको निकलने पर मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि वो फिर गैप फिल कर सकता है आके और उसके बाद भी नीचे गिरने के चांस बन सकते हैं। लेकिन अगर ये ऊपर ही ब्रेक करता है वापस से पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ तीस, तब वेट कर लीजिएगा, पाँच सौ पचास से पाँच सौ अस्सी तक का टारगेट आपको वोकट फार्मा दिखा सकता है। I T C wait कर लीजिए सर, बहुत पावर है अभी I T C में, दो सौ पचास तक जा सकता है I T C. आपने दो सौ बीस पे लिया I T C ना, कहाँ पे लिया है, दो सौ शेयर दो सौ सात पे लिया, ओके दो सौ सात पे लिया, तो अच्छा खासा दो सौ सोलह का प्राइस है, वेट करिए, आगे कुछ महीनों में ये आपको दो सौ पचास के आसपास आता हुआ दिख सकता है। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए दो सौ दस रुपये का इस कंडीशन में, प्रीतम लाल साहब। चलिए अगला सवाल लेता हूं, और अगला सवाल है, फीडबैक जरूर दीजिएगा सर, आप लोग सिर्फ पूछते हैं फीडबैक नहीं देते हैं, गलत बात है। घनप्रीत सिंह साहब चंडीगढ़ से लिख रहे हैं, In your strategy magic of two hundred E M A, sometimes what happens when I go for the stock selection in your screen and charting dot com and select the stock, by that time that that stock starts moving upward or downward before placing order। अच्छा, इनका कहना जब उस स्क्रीनर पर, आपके स्क्रीनर पर जो आपने स्ट्रेटेजी बनाया है उस पर जब कोई स्टॉक्स आता है और जब ट्रेड करने जाते हैं तो उससे पहले ऑर्डर प्लेस करने से पहले वो भाग जाता है, चाहे ऊपर चाहे नीचे। तो इस कंडीशन में हमें कहाँ पे एंट्री लेना चाहिए? ओके सर, ये भी एक सवाल था के के यादव जी का, यानी कृष्ण कुमार यादव जी, कुछ इस तरह के नाम थे जहाँ तक मुझे याद है। उनका भी सवाल दो सौ ई एम ए ही था। मैं कोशिश करूंगा सर इस पर ट्रेड करने की अगले कुछ दिनों में, फिर आप अपडेट हो जाएंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तनवीर आलम जी दिल्ली से लिख रहे हैं सर, तनवीर आलम जी दिल्ली से लिख रहे हैं कि डी एल एफ के दो सौ की बाइंग है, टारगेट और स्टॉप लॉस क्या होगा? सर वेट करिए, डी एल एफ अभी थोड़ा सा इंफ्रा में थोड़ी गिरावट आती हुई दिखाई दे रहा है डी एल एफ को, है ना। डी एल एफ शायद मेरे ख्याल से हाँ थोड़ी सी, बिल्कुल देखिए वेट करिए। अगर ये टू ट्वेंटी आपने उसी प्राइस पे ले लिया है क्या जिस प्राइस पे वो खड़ा है, टू हंड्रेड की बाइंग है, दो सौ की बाइंग है, तो चलिए सर आप सत्रह पॉइंट प्रॉफिट में है, दो सौ दस का स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड करिए। अगर ऊपर वापस टू ट्वेंटी ब्रेक करता है तो टू थर्टी से टू फोर्टी तक के टारगेट आपको डी एल एफ आगे आने कुछ दिनों में दिखा सकता है। नज़र बना के ज़रूर रखिए इस पर। अगला नाम है राजकुमार जी, लिख रहे हैं शहर पटियाला से। सर नाम के बाद कोमा लगाया करिए ना, नहीं तो मैं कैसे पढ़ूंगा मैं बता देता हूँ। नाम राजकुमार शहर पटियाला ऐसे पढ़ूंगा एक साथ हो जाएगा तो अच्छा भी नहीं लगेगा। राजकुमार, उसके बाद कोमा, फिर नाम शहर, तब पटियाला, है ना, शहर के बाद डैश, उसके बाद पटियाला। इनका साइकोलॉजिकल है। आ, मैंने आपका साइको वीडियो देखा, मार्केट कल भी खुलेगा इस टाइप का एक वीडियो मैंने बनाया है, तब बाजार हाट न्यूज़ पे डाला है मैंने इस, इस नाम से, मार्केट कल भी खुलेगा। बहुत अच्छा लगा साइको वीडियो तो आप बहुत अच्छे से बनाते हो, कभी हो सके तो इस बात पर साइको वीडियो बनाएं। कुछ लोग ये पता नहीं आपको साइकोलॉजी वीडियो लिखने में क्या प्रॉब्लम है। सर साइकोलॉजी लिखिए, पूरी वर्ड लिखिए, है ना। साइको मतलब होता है वो साइको पागल है ना, कि वो साइको है, वो पागल है, इस तरह की फीलिंग आ जाती है मुझे। साइको वीडियो बनाए, कुछ लोग प्रॉफिट नहीं ले पाते, कहने का भाव पूरा प्रॉफिट नहीं ले पाते। जैसे देखो मैंने इसी हफ्ते प्रांजल इंडस्ट्रीज के चार हज़ार शेयर लिए। आप शेयर ले लेते, यही प्रॉब्लम है, आपको शेयर नहीं लेना, आपको शेयर लेना है। अगर आप शेयर लेंगे ना तो आप पूरी प्रॉफिट लेंगे, अगर शेयर ले लेंगे तो प्रॉफिट नहीं ले पाएंगे आप, है ना। तो चार हज़ार आपने शेयर ले लिया सौ पॉइंट दस के भाव से और शेयर कुछ नीचे चला गया, जाने दीजिए जंगल में गया शेयर तो। अब वह अगले दिन सुबह थोड़ा खुला नीचे गया, उसके बाद ऊपर चढ़ने लगा तो मैंने एक सौ एक पे काट लिया, ठीक है। सौ पॉइंट दस के सौ पॉइंट चार हजार शेयर लिए एक सौ के भाव पे, एक सौ दस के भाव पे एक्चुअली इन्होंने लिया ना, सौ पॉइंट दस के भाव से, और शेयर नीचे चला। वो अगले दिन सुबह थोड़ा खुला, उसके बाद ऊपर मैंने एक सौ एक पे काट दिया। अब समझ गया, सौ के भाव पे इन्होंने खरीदा और एक सौ एक पे इन्होंने काट दिया। माने एक दिन वो नीचे गिर गया दस पॉइंट नीचे, फिर अगले दिन वो एक सौ एक पे आया तो इन्होंने काट दिया उसी दिन। इन्होंने लगा कि चलो अभी मेरा भाव आ गया, कम से कम भागो, एक रुपये भी तो मिल रहा है मुझे, तो ये लेके भाग गए। और ये उसी दिन एक सौ दस चला गया, अगले दिन एक सौ पंद्रह तक चला गया। यानी अब इनको थोड़ी सी ये आ रहा है, माने गिल्टी फील हो रहा है कि काश मैं रुक जाता तो और भी पॉइंट मैं ले पाता। मैं ऐसी गलती बार बार करता हूँ, इस पर कोई साइको वीडियो बन जाए तो मेरे साथ कई और भी होंगे जिनको इसका लाभ मिलेगा। इस हफ्ते के शेयर हैं H D F C A M C अट्ठाईस सौ बत्तीस, आई सी आई सी आई सिक्योरिटी सत्ताईस सौ बहत्तर, इप्का लैब बाईस सौ सत्तर, गुजरात नर्मदा वैली दो सौ पैंतालीस। वाह। अब देखिए इनका क्या है सर, ये साइकोलॉजिकल वीडियो है के बारे में बात कर रहे हैं कि बट मैं प्रॉफिट बुक नहीं कर पाता हूँ, स्टॉक थोड़ा सा नीचे ऊपर होता है। सर स्टॉक थोड़ा सा ऊपर नीचे इसलिए होता है तो आपको डर इसलिए लगता है क्योंकि आप जब ट्रेड ले रहे होते हैं, आप पोजीशन बना रहे होते हैं, तो अपने मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आप नहीं बना रहे हो। ठीक है, बिल्कुल आप इस बात को फील करें, फील ना करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इस बात को कहीं ना कहीं जब आप सोएंगे ना तो एक बार सोचिएगा, आप क्या आप जब ट्रेड करते हैं तो अपने मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं? आंसर ईमानदारी से दीजिएगा राजकुमार साहब, अपने अपने आप को ही दीजिएगा, मुझे मत दीजिएगा, ठीक है। अगर अगर लगे कि देना है मुझे तो मेरे कमेंट में भी जाके दे सकते हैं, लेकिन अपने आप को भी ईमानदारी से जवाब देने की कोशिश करिएगा, क्योंकि धोखा आप अपने आप को देंगे, मुझे नहीं। क्या आप मनी मैनेजमेंट फॉलो करते हैं? क्योंकि जो मैनेजमेंट फॉलो करता है डर उसको नहीं लगता। वो एक पॉइंट नीचे चला जाए, दो पॉइंट नीचे चला जाए, उसको कोई डर नहीं पता, उसको पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, ठीक है। इसलिए मनी मैनेजमेंट को पहले फॉलो करिए। बाकी इस पर बहुत सारी बड़ी वीडियो बन सकती है जिसका कोशिश करूंगा मैं आगे। अब बात है H D F C M C अट्ठाईस सौ बत्तीस और आई सी आई सी आई सिक्योरिटी सत्ताईस सौ बहत्तर। तो चलिए देखते हैं H D F C M C अट्ठाईस सौ बत्तीस, क्लोजिंग अट्ठाईस सौ इकतालीस है, तो लगभग दस पॉइंट नौ पॉइंट प्रॉफिट में है। स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा सर आपको, इंपॉर्टेंट सत्ताईस सौ साठ रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा। ऊपर अगर ये अट्ठाईस सौ साठ अट्ठाईस सौ सत्तर अगर ये ब्रेक करेगा तब एक बार ये ऊपर के लेवल उनतीस सौ पचास से लेकर तीन हज़ार के लेवल जरूर दिखाएगा। आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज आपने लिया हुआ है, उसको चेक कर लेते हैं, यहाँ पे इसके पास है या नहीं है। चलिए मैं फायर्स में चलता हूँ, वहाँ पे मुझे पता चल जाएगा। आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज, ये आई सी आई सेक सेक के नाम से आता है सर, यही है ना आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज की कोई और स्टॉक्स है, मैं चेक कर लेता हूँ फिर से। आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज सात सौ बहत्तर, इप्का लैब बाईस सौ सतहत्तर, गुजरात दो सौ पचहत्तर, सात सौ बहत्तर पे आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज को आपने लिया है सर, तो स्टॉक में गलत तो नहीं देख रहा, मैं चेक कर लेता हूँ। नहीं, सात सौ बहत्तर यानी आपने वो कब लिया सर?
कब लिया है इसने, काफ़ी ज़्यादा है। क्या इस प्राइस आपने सही लिखा ना, चार सौ बहत्तर के जगह सात सौ बहत्तर तो नहीं लिख दिया? देखिएगा अगर, क्योंकि मैं तो देख भी नहीं पा रहा हूँ इसका चार सात सौ बहत्तर कब आया था इसका प्राइस। मुझे लगता है आपने चार सौ बहत्तर लिखना था, आपने चार सौ बहत्तर लिख दिया। अगर ये प्राइस है तो चार सौ पैंतालीस से पचास का स्टॉप लॉस लगाइएगा। ऊपर अगर ये चार सौ अस्सी ब्रेक करेगा then पाँच सौ का टारगेट आपको ज़रूर दिखाएगा। एक और स्टॉक है सर आपका इप्का लैब बाईस सतहत्तर, गुजरात नर्मदा वैली। इप्का लैब को भी चेक कर लेते हैं। इप्का लैब तो अच्छी कंपनी है, पकड़ के रखिए। बाईस सौ ग्यारह, बाईस सौ ग्यारह, बाईस सौ सतहत्तर, हाँ इसको आपने यहाँ पे कहीं पे लिया है। बाईस सौ, इक्कीस सौ सत्तर, इक्कीस सौ अस्सी, ये सब स्टॉप लॉस लगेगा। अगर वो कटता है तो इक्कीस सौ का नीचे लेवल आ जाएगा। ऊपर जब तक ये बाईस सौ पचास नहीं काटेगा तब तक कोई फायदा इसको नहीं होने वाला है इप्का लैब को सर। एक और स्टॉक है आपके पास गुजरात नर्मदा वैली। गुजरात नर्मदा वैली, देखिए गुजरात नर्मदा कहाँ गया, जी एन एफ सी है ना वो, G N F C Gujarat Narmada valley. या आपने लिया है सर इसको दो सौ पैंतालीस पर, अब प्राइस चल रहा है दो सौ बयालीस तैंतालीस, वही उसके कोई टेंशन उतना खास नहीं। दो सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगा कर होल्ड करिए। हालांकि स्टॉप लॉस सही स्टॉप लॉस दो सौ तीस बनता है, तो दो सौ तीस का अगर आप स्टॉप लॉस लगाना चाहें तो लगाइए, अगर उसके नीचे निकलेगा तो फिर आपको निकलना पड़ेगा राजकुमार साहब, ठीक है। और रही बात साइकोलॉजिकल वीडियो, कोशिश करूंगा उस पर आगे बनाने की। अगला सवाल लेता हूँ, रोशन जी बेंगलोर कर्नाटका से लिख रहे हैं, ऑयल इंडिया एक सौ दो रुपये छियालीस पैसे पे लिया, पी एल को चौदह सौ अट्ठासी सत्तर पे लिया। What will be the stop loss and target? Okay, oil India को इन्होंने ले लिया। ऑयल ऑयल इंडिया का नाम भी देखिए ऑयल से ही है, है ना, कंपनी भी वही है। अब ये है एक सौ नौ रुपया पैंसठ पैसे के आसपास की क्लोजिंग चल रही है। आपने एक सौ दो छियालीस, एक अच्छा है सर, एक सौ छः का स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड करिए। ऊपर वापस से अगर एक सौ दस ब्रेक करता है then एक सौ चौदह से पंद्रह का टारगेट फिर से आपको दिखा देगा ऑयल इंडिया। दूसरा आपने पी एल लिया, तो फार्मा, I T और स्टॉक एनालिसिस को अगर आप फॉलो करते हैं तो पिरामल को मैंने कई बार बताया हुआ है। आपने चौदह सौ अट्ठासी पकड़ लिया, गड़बड़ा गया आप यहाँ पे। मैंने तेरह सौ बहत्तर पे बाय करवाया था, टारगेट देखिए पंद्रह सौ तक के हाई लग गए। अभी स्टॉप लॉस चौदह सौ का अब आपको लगाना पड़ेगा, चौदह सौ के नीचे कटेगा तो फिर ये सर तेरह सौ साठ तक चला जाएगा, याद रखिए। लेकिन ऊपर अगर ये पंद्रह सौ को काटता है वापस से तो फिर पंद्रह सौ पचास तक का भी टारगेट आपको सोलह सौ तक का भी जा सकता है पी ई एल। ये है आपका target, stop loss and target.
अनुराग जी कानपुर से लिख रहे हैं कि please advise resistance and support for G M R Infra, I bought it twenty seven point fifty five. अच्छा, सत्ताईस रुपये पचपन पैसे पे जी एम आर इंफ्रा को अनुराग जी ने लिया है दो से तीन सप्ताह के हिसाब से। Also advice for Ambuja, its resistance and support for Ambuja का तो लेवल मैंने शुरू में ही बता दिए एक भाई साहब के एस सी सी और अंबुजा पर शुरुआत पहला वाला ही सवाल है सर, आप उसको देख लीजिए अंबुजा को। और दूसरा आपने जी एम आर इंफ्रा लिखा है तो जी एम आर इंफ्रा की बात कर लेता हूँ। पहला वाला सवाल में अंबुजा का दिया हुआ है, आपने जी एम आर इंफ्रा पच्चीस रुपये पे किया, सत्ताईस पचपन पे लिया है, छब्बीस का स्टॉप लॉस, पच्चीस पचास पच्चीस पचास से लेके छब्बीस का एक स्टॉप लॉस लगेगा सर। उसके नीचे आने पे ये प्रॉब्लम करेगा, लेकिन ऊपर अगर ये ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट हाँ ट्वेंटी एट के आसपास अगर ये निकलता है ना तो एक बार फिर ये रुक जाइएगा, तब आप वेट कर लीजिएगा टारगेट थर्टी के लिए, G M R infra thirty five के लिए। ठीक है सर, चलिए अगला सवाल लेता हूँ। और अगला सवाल श्रीनिवास जी पाठक श्रीनिवास पाठक जी पुणे से लिख रहे हैं, रिसेंटली परचेज सेंचुरी प्लाई दो सौ तेईस पर और सनटेक रियल्टी तीन सौ पच्चीस पे, क्या मैं इन शेयर को अपने पोर्टफोलियो में बीस परसेंट प्रॉफिट के लिए होल्ड कर सकता हूँ? मान लीजिए सर वो बीस परसेंट प्रॉफिट नहीं देगा, पंद्रह परसेंट देगा, तो क्या आप नहीं लेंगे? क्या करेंगे उसको? आप छोड़ देंगे, कहेंगे नहीं मैं नहीं लेना है, मुझे लेना है ना, प्रॉफिट तो प्रॉफिट होता है। लेकिन हम लोग ये चेक कर लेते हैं कि उसमें आगे क्या गुंजाइश हो सकता है। सेंचुरी प्लाई टाइम पीरियड पे भी डिपेंड करता है, अगर आपके पास टाइम पीरियड रहता है तो आप उसको, और सेक्टर सही चुना है आपने तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने सेंचुरी प्लाई लिया है, चलिए दो सौ तेईस पे लिया, दो सौ उन्नीस आ गया सर, दो सौ दस तक का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए। अभी तो टारगेट को छोड़िए, पहले तो आप दो सौ दस का स्टॉप लॉस पकड़िए। अगर ये दो सौ दस के नीचे गिर गया तब तो फिर बहुत गिर जाएगा। दूसरा दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस को अगर ये ब्रेक नहीं कर पाता है तब तो और खतरे में आप पड़ जाएंगे। अगर वो ब्रेक कर जाता है दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस, तब फिर आप दो सौ पचास साठ तक भी जा सकता है। लेकिन अगर उसके पहले ये दो सौ दस को ब्रेक कर गया तो आप मुसीबत में पड़ जाएंगे सर। सनटेक रियल्टी इसको देख लेता हूँ, यहाँ पे नहीं है तो फायर्स में देख लेते हैं। देखिए सब चीज़ सुविधा रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर कैसे काम चलेगा। सनटेक रियल्टी आपने लिया है तीन सौ पच्चीस पर, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं सर। तीन सौ सत्ताईस साठ पे चल रहा है, तीन सौ बीस का स्टॉप लॉस लगाइए, तीन सौ अठारह तीन सौ बीस का स्टॉप लॉस, अगर वो कट जाएगा तो निकल जाइएगा। तीन सौ चालीस के ऊपर कटता है तो रुक जाइएगा, तीन सौ साठ से तीन सौ अस्सी तक का टारगेट दे सकता है फिर आपको ये सनटेक रियलिटी। अगला सवाल लेता हूँ, कुछ बिहार कूच बिहार वेस्ट बंगाल से जयंता सरकार साहब लिख रहे हैं, I have bought sell at the rate of fifty five.
पचपन रुपये पे इन्होंने स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को लिया हुआ है। Please tell me its stop loss and target. Also I want to purchase Gati and O N G C, which one will be better and also at what price should I buy. Gati और ओ एन जी सी दोनों अलग अलग सेक्टर के स्टॉक हैं सर। गति एक लॉजिस्टिक कंपनी है, O N G C oil company है, है ना, तो दोनों का कंपैरिजन नहीं कर सकते, दोनों अपने अपने सेक्टर के हिसाब से चलेंगे और अपने अपने अब आपको ये देखना है क्या आगे आने वाले लॉजिस्टिक कंपनी में आपको फ़ायदा हो सकता है, लॉजिस्टिक कंपनी आगे चल सकता है तब बेहतर। बाकी चार्ट के हिसाब से मैं कोशिश करूंगा बताने का। सेल को आपने लिया है, पहले देख लेते हैं, वेट करिए। सेल में पचपन का स्टॉप लॉस लगा के साठ का एक टारगेट जो कि लगभग लगभग आ भी गया है, उनसठ पॉइंट सिक्स फाइव का हाई लगा है, कोई टेंशन नहीं है। पचपन का स्टॉप लॉस लगा, वेट करिए। आपने उसी पे लिया तो उसी प्राइस का स्टॉप लॉस लगाइए। दूसरा है आपका ओ एन जी सी, आप लेना भी चाहते हैं O N G C. Sir O N G C अभी एक ब्रेकआउट तो आया हुआ है, लेकिन नब्बे के नीचे निकल जाएगा तो प्रॉब्लम करेगा। हंड्रेड के ऊपर निकलता है क्लोज करेगा तब सही रहेगा, एक सौ दस से एक सौ पंद्रह के टारगेट के लिए। गति की बात है तो गति को चेक कर लेते हैं। गति अगर पचासी को काट देगा ना तो प्रॉब्लम करेगा फिर गति। अगर अस्सी नब्बे के ऊपर निकलेगा तो फिर ठीक है, पचानवे के टारगेट के लिए लिया जा सकता है गति। ठीक है जयंता साहब, आप फीडबैक जरूर दीजिएगा। नवीन जी बेंगलोर से लिख रहे हैं, नवीन कुमार साहब, अगर कोई स्टॉक को चालीस रुपए में बाय किया है और उसका रेट सिक्सटी टू एट्टी के बीच में जा सकता है तो स्टॉप लिमिट ऑर्डर कैसे लगाएं? आपको ब्रैकेट ऑर्डर लगाना होगा और ब्रैकेट ऑर्डर कैसे लगाते हैं मैं आपको वो वीडियो दिखा देता हूँ, आप उस वीडियो को जाके कंप्लीट देख लीजिएगा। ठीक है सर। देखिए यहाँ पे आप आए, आ, मेरा आर के Trading चैनल है या मेरे आर के Trading वेबसाइट, आप दोनों में से कहीं पे भी आइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे आपको वीडियोस में आएंगे, ये मेरा R K trading dot online website है, आपको इस पर क्लिक करना होगा या फिर आप आर के Trading के यूट्यूब चैनल पे आइए और यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट में आना है। ठीक है, दोनों में से किसी में आइए, प्लेलिस्ट में आइए। यहाँ एक Trading टर्मिनल नाम का प्लेलिस्ट मिलेगा, Trading टर्मिनल, Trading टर्मिनल आपको मैं दिखाता हूँ। Trading टर्मिनल किधर गया, देखिए यहाँ पे आएंगे, Trading टर्मिनल नाम का एक प्लेलिस्ट मिलेगा, यहाँ मिल गया। और इसको आप जब क्लिक करेंगे तो इसके अंदर वो वीडियो आपको मिलेगा, अभी आपके सामने आएगा, येलो कलर का बैकग्राउंड बना होगा उस वीडियो में। ये खुलने दीजिए मेरा वेबसाइट, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ आ गया। अब यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। देखिए नीचे जैसे आएंगे ना आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। मैं इसको पहले पॉज कर देता हूँ। या अब यहाँ पे बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, देखिए क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा सर और आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से देखेंगे। What is S L and what is S L market cover order, bracket order, यानी स्टॉप लिमिट जो आप पूछ पूछ रहे थे वो कैसे लगाते हैं, यहाँ मैंने लाइव बताया हुआ है। ठीक है, इसमें और साथ में इसमें भी ये वाला पीला वाला में कि how we can put order in Zerodha में कैसे ऑर्डर पुट करते हैं, और दूसरा आपको कैसे S L limit market order लगाना, आप इस वीडियो को क्लिक करके चेक कर सकते हैं। आप मेरे वेबसाइट पर आइए, Trading टर्मिनल फिर से बताता हूँ, R K trading dot online पर आइए, वीडियोज़ वाले सेक्शन में जाइए, Trading टर्मिनल वाले प्लेलिस्ट को क्लिक करिए यहाँ, और उसके बाद नीचे करेंगे तो वो नीचे वीडियो आपको मिल जाएगा सर। क्लियर है? चलिए, वहाँ पे डिटेल बताया हुआ है, लाइव करके बताया हुआ है। आगे आता हूँ, नवीन जी के बाद जो अगला सवाल है वो है तेजा जी हैदराबाद से लिख रहे हैं, I T C में कल भी बड़ा वॉल्यूम जनरेट हुआ यानी कि फ्राइडे को, क्या हम और एक रियली रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं और प्रॉफिट बुकिंग? I T C अभी अपने पत्ते खोले नहीं, उसने टू फिफ्टी तक लगभग लगभग उसको जाना है मेरे ख्याल से, टू फिफ्टी तक एक बार जाएगा, two forty two fifty. I T C Nifty fifty का स्टॉक है and Nifty fifty two भी हाई टच किया, तो क्या निफ्टी का टच, अभी ने कहा ना कि I T C ने अपना पत्ता खोला नहीं, I T C को दो सौ पचास तक जाना चाहिए मेरे ख्याल से, मैं जहां तक उसके चार्ट को समझ पा रहा। I T C हालांकि मैंने एक सौ सत्तर पे दिया था, एक सौ सत्तर के ऊपर ही बाय करने दिया था और ज़बरदस्त मूवमेंट आया है, तो अभी टू फिफ्टी का भी टारगेट मिल सकता है आगे आने वाले समय में। उम्मीद करता हूँ आप अपना प्राइस, हालांकि आपने लिखा नहीं है लेकिन मैं अपना व्यू बता दे रहा हूँ आपको। मुरलीधरन जी चेन्नई से लिख रहे हैं कि since last eight month Zerodha is not providing bracket order. Okay, when I do intraday trading I am not able to watch the terminal whole day and could not book profit on time in cover order. So many occasion I end up with losing money. Therefore I want to open accounts in Upstox or Fyers. To solve this problem sir, which is better for me? I need a terminal similar to Zerodha. Sir Fyers में भी सेम ब्रैकेट कवर ऑर्डर होते हैं, अपस्टॉक में भी सब में होता है ब्रैकेट एंड कवर ऑर्डर। और रही बात चार्ट, तो चार्ट तो मैं फायर्स का ही बेहतर मानता हूँ, मैं चार्ट के हिसाब से फायर्स को बेहतर मानता हूँ, साथ में वो डिस्काउंट ब्रोकर भी है, सारी सुविधा भी, इसलिए मैं फायर्स यूज़ करता हूँ, तो मैं फायर्स के बारे में बता पाऊंगा आपको सर। बाकी आप देख लीजिए, आप स्टॉक में आपको अगर पसंद आता है तो आप स्टॉक में खुलवा लीजिए, फायर्स पसंद आता है तो आप मेरे वीडियो के लिंक में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है फायर्स अकाउंट ओपनिंग लिंक, आप वहां पे भी जाके क्लिक करके खुलवा सकते हैं सर। अगला और अंतिम सवाल है, जसपाल सिंह साहब गुरदासपुर पंजाब से लिख रहे हैं, एच सी एल टेक आठ सौ पचास पर बाय किया है नौ सौ के टारगेट के लिए, तो एस एल क्या होगा? सर मेरा निफ्टी फार्मा और I T stock analysis को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको वहां पे बिल्कुल पता चल जाता है कि क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस होगा। सर स्टॉप लॉस आपको आठ सौ चालीस का मेंटेन करके चलना होगा, आठ सौ चालीस आठ सौ पचास ये स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना पड़ेगा आपको। चालीस का मेंटेन करें तो ज़्यादा बेहतर है। ऊपर एक बार अगर स्टॉक काटता काटेगा आठ सौ अस्सी, then नौ सौ नौ सौ बीस तक का भी टारगेट एच सी एल टेक दिखा सकता है सर। तो ये था आपके सवाल पे मेरा अपना व्यू। फीडबैक जरूर दीजिए और लाइक शेयर कमेंट करिए। उसके बाद लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो ये आपके सवाल मेरे जवाब का नाइन्टी फोर्थ एपिसोड था, चौरानवा एपिसोड। उम्मीद करता हूँ सारे सवालों का जवाब मैंने सही से दिया है। फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें और मिलता हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।